नमस्कार, मैं हूं अमित और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel DreamCT TUTOR। तो DreamCT TUTOR में आपका स्वागत है। आज की जो हमारी टॉपिक है वो है photoshop में कैमरा रॉ फिल्टर, जो बहुत यूजफुल है कलर ग्रेडिंग के लिए। आप कलर करेक्शन कर सकते हो, कलर ग्रेड कर सकते हो, इमेज के कलर चेंज कर सकते हो, आईज के कलर चेंज कर सकते हो, मीन्स कलर चेंज कर सकते हो कैमरा रॉ फिल्टर के थ्रू। तो चलो चलते हैं, देखते हैं ये पावर पैक, अ, जो ऑप्शन है कैमरा रॉ, वो हम लोग देखने वाले हैं आज photoshop में। तो चलिए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर पे। तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि कैमरा रॉ को किस तरह से हम लोग यूज़ में ले सकते हैं photoshop में, बिकॉज कि कैमरा रॉ है जो वो कम्प्लीटली बेस्ड है कलर ग्रेडिंग के ऊपर में, जो हम लोग इमेजेस को कलर ग्रेड करते हैं एंड देन हम लोग उसको और भी ज़्यादा इन्हांस करते हैं। तो कैसे हम लोग करते हैं चलो देखते हैं। तो सबसे फर्स्ट आपको जाना है फिल्टर में। फिल्टर में आपको मिल जाएगा यहाँ पे कैमरा रॉ फिल्टर। देखो कैमरा रॉ फिल्टर जब भी आप यूज़ करोगे तो बेटर है कि अगर आपने डीएसएलआर वगैरह इमेज कैप्चर किया हुआ जो इमेजेस है आप उसके ऊपर वर्क करो तो ज़्यादा बेटर आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। ओके, अब फॉर एग्जांपल, जैसे कि फर्स्ट मैंने जैसे जो इमेज ले रखे हैं यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास इमेज है। तो सबसे फर्स्ट जो ऑप्शन है वो हमारा बेसिक होते हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आप यहाँ देख सकते हो कि बेसिक है, कर्व है, डिटेल है, कलर मिक्सर है। तो आज मैं सबको वन बाय वन समझाता हूँ एंड देन ये बहुत बड़ा पावर पैक आपके लिए साबित होने वाला है, तो केयरफुली थोड़ा सा देखो आप। तो सबसे फर्स्ट मैं आता हूँ बेसिक पे। बेसिक में आपको मिलता है कलर टेम्परेचर, मीन्स आपको यहाँ पे जो कलर टेम्परेचर यूज़ करना है वो कौन सा यूज़ करना है, थोड़ा वार्म करना है या कूलर साइड में करना है। अगर मुझे लगता है कि नहीं मुझे ये थोड़ा सा कूल साइड में मुझे लेके जाने हैं, थोड़े से अच्छे लगेंगे, तो आप उसको थोड़ा सा कूल साइड में लेके चले जाओ। मीन्स, अ, ये आपका जो कलर टेम्परेचर है कम्प्लीटली ये कूल साइड में चले गया है। अगर इसी को अगर वार्म में आपको लेना है तो आप देख सकते हो वार्म में चले जाओ एंड देन वार्म वाले कलर आप ऐड कर सकते हो। तो दोनों के ही रिजल्ट कम्प्लीटली अलग आ रहे हैं। ये थोड़ा सा वार्म लग रहे हैं, थोड़ा सा ये लग रहे हैं कि समर सीजन वाले आपको फील कराता है। एंड देन अनदर हैंड आपको जब देखोगे आप कलर टेम्परेचर में जाओगे यहाँ पे तो ये विंटर सीजन या फिर मॉर्निंग वाले जो हमारे, अ, पिक होते हैं कुछ वैसे आपको फिल देते हैं या पंच देते हैं। तो फर्स्ट आपको ये सिलेक्ट करना है कि आपको वार्म कलर ज़्यादा पसंद है या कूल में आप जाना चाहते हो, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ले लेना है। तो मैं अभी के लिए न्यूट्रल पे ही लेता हूँ, यानी मैं ज़ीरो कर देता हूँ यहाँ पे। अ, हमारा कलर टेम्परेचर टिंट है, आपको कौन से कलर में अगेन जाना है, लाइक ग्रीनिश या पर्पल कलर में भी आप जा सकते हो। यहाँ पे टिंट कलर होते हैं तो टिंट के अकॉर्डिंग भी आप जा सकते हो। तो ऐसा है। एक्सपोजर करना है, एक्सपोजर काम होता है हमारा, देखो तीन टोन्स होते हैं, हमेशा याद रखो आप कभी भी इमेजेस में तीन टोन्स ही होते हैं। मिड टोन होता है, शेडो होते हैं एंड देन हाईलाइट होते हैं। तो ये काम करता है एक्सपोजर, जो काम करता है वो हमारा। तो एक्सपोजर जैसे जैसे बढ़ाओगे तो आपका mid tone and then highlights पे ज़्यादा वर्क करता है। सी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो हाईलाइट हो रहे हैं, ओके, हमारा एक्सपोजर के थ्रू।
एंड then contrast है, कॉन्ट्रास्ट जो होते हैं वो डार्क कलर पे यूज़ होते हैं। तो ये हमारा यहाँ पे एक्सपोजर है। अब एक्सपोजर कहाँ काम होता है, तो एक्सपोजर हमेशा आपके जो मिड टोन होते हैं उस पर ज़्यादा वर्क करता है एंड then highlight वाले पे ज़्यादा वर्क करता है आपके एक्सपोजर। जैसे ही मैं एक्सपोजर को थोड़ा सा ज़्यादा स्लाइड कर रहा हूँ, ट्विक कर रहा हूँ अपने स्लाइडर को, तो आप देख सकते हो कि ज़्यादा आपको एक्सपोजर मिल रहे हैं यहाँ पे। ओके, तो कुछ इस तरह से आप एक्सपोजर ले सकते हो यहाँ पे, जैसा आपको चाहिए वो आप ले सकते हो कुछ ऐसा। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं स्प्लिट कर दिया स्क्रीन बिकॉज ऑफ कि आप आफ्टर एंड देन बिफोर ले सकते हो, देख सकते हो यहाँ पे कि क्या चेंजेस आ रहे हैं। तो बिफोर एंड आफ्टर के सीन अगर आपको चाहिए क्रिएट करने तो यहाँ पे क्लिक करके आप ले सकते हो। अब मैं आता हूँ यहाँ पे हाईलाइट हो गया, हाईलाइट को आप देख सकते हो कि कितना आपको चाहिए होगा। एंड then shadow, shadow जो होते हैं वो ब्लैक कलर पे ज़्यादा वर्क करता है, मीन्स ब्लैक के ऊपर काम करता है। तो शेडो को जैसे ही आप यहाँ से थोड़ा सा आप लो तो देखो ब्लैक कलर पे ज़्यादा पंच कर रहा है ये। तो आप ब्लैक कलर को आप अगर आपको हाईलाइट करने या ज़्यादा आपको चाहिए होगा तो आप ले लेना यहाँ से शेडो। एंड then ये वाइट कलर पे ज़्यादा वर्क करता है। अगर यहाँ पे आप वाइट पे जाओगे, अगेन ये ब्लैक है तो ब्लैक के ऊपर ज़्यादा करेगा ऐसा। एंड then texture, अब टेक्सचर का काम क्या होता है, देखो यहाँ पे शार्पनेस क्रिएट कर रहा है, जो यहाँ पे है वो शार्पनेस पे ज़्यादा वर्क हो रहा है हमारा टेक्सचर पे। सी, तो यहाँ पे शार्पनेस क्रिएट होते हैं एंड then आपको थोड़ा सा डिटेल्स भी दिखना स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद क्लैरिटी आता है। सी, जितना क्लियर करोगे तो आप देख सकते हो कि कितना क्लियर आपको चाहिए होगा इमेज में, वो आप ले सकते हो यहाँ पे सिंपल सा। एंड then again days बोल कर आते हैं, इसे डेज बोलते हैं, बट आप इसको ले सकते हो कुछ ऐसे। वाइब्रेंस कलर, आप जितना ज़्यादा वाइब्रेंस कलर डालोगे आप तो वाइब्रेंस में जैसे जैसे आप वाइब्रेंस के ऊपर वर्क करते चले जाओगे आपको कलर और भी ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट क्रिएट, क्रिएट करता है। एंड देन सैचुरेशन में भी आपका कुछ वैसा ही है कि अगर मैं ज़ीरो कर दूँ यहाँ पे तो बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो ही होते हैं, तो मैं बाद में इसको यूज़ करता हूँ। जैसे जैसे वाइब्रेंस आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो, देखो आपका कलर ज़्यादा वहाँ पे अप्लाई हो रहे हैं, मीन्स जो भी कलर है वो ज़्यादा आपका इन्हांस कर दे रहा है। सैचुरेशन में भी कुछ उसी तरह से है कि आपको डिसैचुरेट करोगे तो कम्प्लीटली ग्रे स्केल में चला जाता है। एंड देन अगर आप सैचुरेट करते हो तो कलर्स आपको ज़्यादा पंची मिलते हैं यहाँ पे, तो ज़्यादा आपको लेना नहीं है यहाँ पे। आई थिंक थ्री फोर काफ़ी है, जितना ये चाहिए उतना आप ले लो यहाँ से। तो ये हो गया हमारा बेसिक। तो बेसिक में कुछ इस तरह के आउटपुट आप देख सकते हो कि आपको मिल गया है कुछ ऐसा। अगर उसी को मैं कर्व के थ्रू लेना चाहूँ, like red green and then blue, किसी एक कलर को पर्टिकुलर कलर के ऊपर आप वर्क करना चाहते हो तो यहाँ पे जाकर आप कर सकते हो। सी, कैसे भी आप चाहो तो यहाँ पे कलर को और भी थोड़ा सा डिफरेंट वे में लेके जा सकते हो। अगर आपको सारे कलर्स को एक साथ ही करने हैं, रेड ग्रीन एंड ब्लू, तो आप इसे क्लिक करके आप यहाँ से जाकर ले सकते हो थोड़े से डिफरेंट डिफरेंट कलर्स कुछ ऐसे।
तो यहाँ से भी आप जाके कर्व के थ्रू भी आप जाकर यहाँ पे वर्क में ले सकते हो। उसके बाद हमारा आता है डिटेल्स के ऊपर, तो डिटेल को क्लिक करो यहाँ पे एंड then sharpen. जैसे जैसे आप इंक्रीज़ करोगे शार्पन, आप देख सकते हो कि इसमें शार्पन बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। सी ओके, तो आप शार्प कर सकते हो, नॉइज़ रिड्यूस कर सकते हो। अगर आपके पास नॉइज़ है तो आप नॉइज़ रिड्यूस कर सकते हो इसके थ्रू। तो आप कुछ इस तरह से ले सकते हो। लाइक मैं थोड़ा सा दिखाता हूँ यहाँ पे। सी, तो अगर मैं यहाँ पे दिखाऊँ, यहाँ पे आपको जैकेट के ऊपर मैं थोड़ा सा दिखाना चाहता हूँ। सी, आप जैकेट को थोड़ा सा केयरफुली देखो कि अगर मैं यहाँ पे जाकर नॉइज़ को अगर मैं ले रहा हूँ तो जैकेट के ऊपर के जो डिटेल्स है ना वो पूरे निकल जा रहे हैं यहाँ से नॉइज़, अगर मैं यहाँ से जाकर वर्क में ले रहा हूँ तो। ओके, तो ये कम्प्लीटली आपके ऊपर है कि किस तरह का आप यहाँ पे बनाना चाहते हो। ज़्यादा नॉइज़ आप क्लियर करना चाहते हो या रखना चाहते हो, रिडक्शन है, नॉइज़ रिडक्शन करोगे तो कंप्लीट आपका चले जाएंगे कुछ ऐसा। सी, तो डिटेल्स वगैरह हाइड चले जाएंगे, सिर्फ स्मूथनेस बचेंगे यहाँ पे। जैसे कि अभी आप देख सकते हो स्मूथ है, बहुत लोगों को ये भी अच्छे लगते हैं because आप, आप देख सकते हो कि पूरा फेस आपको स्मूथ है, डिटेल्स नहीं है बहुत ज़्यादा, तो डिटेल आपको नहीं मिलेंगे यहाँ पे। तो अगर आपको ये करना है तो आप ये भी कर सकते हो, नॉइज़ वगैरह हटा सकते हो स्किन से, तो आप जा सकते हो स्किन के ऊपर भी कुछ ऐसा। सी, अभी स्किन के ऊपर थोड़े से आपको, आ, डिटेल्स दिख रहे हैं, आप चाहो तो थोड़ा सा स्मूथ कर लो स्किन को यहाँ से। सी, तो पूरे कोरियन स्टाइल में आपका स्किन हो जाएगा, पूरे इस शाइनिंग वाले जो होते हैं कुछ ऐसे चिकने, तो बहुत स्मूथ आपका स्किन हो जाएंगे यहाँ पे कुछ ऐसा। ओके, तो ये हो गया हमारा नॉइज़ के ऊपर। उसके बाद आप चाहो तो कलर मिक्सर में आ जा सकते हो, लाइक थोड़ा सा डिफरेंट कलर आपको चाहिए, रेड चाहिए या कुछ चाहिए, आप देख सकते हो इसके लिप्स के कलर को। अगर रेड्स के ऊपर अगर आपको वर्क करना है तो आप रेड कलर को थोड़ा सा ज़्यादा वर्क में ले सकते हो, कुछ ऐसा यहाँ पे। एंड then अगर आपको ऑरेंज कलर में थोड़ा सा चेंज करना है तो ऑरेंज पूरा स्किन का कलर ही यहाँ पे ऑरेंज ऑरेंज दिख रहे हैं। अगर आपके ड्रेस में कहीं पे कॉस्ट्यूम में अगर ग्रीन है या फिर कुछ डिफरेंट कलर है तो आप यहाँ से लेके उसे भी वर्क में ले सकते हो। सी जैकेट के कलर में भी आपको थोड़ा सा डिफरेंस आएंगे यहाँ पे। तो ये बोलने का मतलब है कि आप जिस भी पर्टिकुलर कलर को आप चाहो तो उस, उसके कलर को आप चेंज कर सकते हो यहाँ से। ओके, तो बहुत ईजी वे में आप चेंज कर सकते हो। ये हो गया हमारा कलर ग्रेडिंग। कलर ग्रेडिंग आपको भी यहाँ पे जाकर आप जैसा भी कलर आपको चाहिए होगा कलर ग्रेड के थ्रू आप ले सकते हो। लाइक ह्यू सैचुरेशन के अकॉर्डिंग है, शेडिंग है, हाईलाइट है, ये देखो फाइन। तो ये हमारा जो है ये हमारा शेडो है, ये हाईलाइट है, तो ये हाईलाइट पे वर्क करेगा एंड then ये शेडोज पे मीन्स डार्क कलर पे। तो अगर आपका डार्क कलर थोड़ा सा ब्लूइश चाहिए तो आप ले सकते हो, तो यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो। एंड then ये मिड टोन के ऊपर है, मीन्स स्किन टोन वगैरह पे ज़्यादा वर्क करेगा ये। ओके, तो डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ के ऊपर वर्क करना चाहते हो। तो मिड टोन के ऊपर करोगे तो थोड़ा मिड टोन वाले पे अप्लाई ज़्यादा होंगे, शेडो को करोगे तो डार्क कलर पे होंगे, and then highlight in the sense जो वाइट कलर है उसके ऊपर।
ये हमारा ब्लेंडिंग ऑप्शन है, आप चाहो तो ब्लेंड कर सकते हो। सी थोड़ा सा पूरा जो आपका प्रीवियस टू अभी जो आपने यूज़ किया है उसके ऊपर है, बैलेंस थोड़ा सा कर सकते हो कुछ ऐसे। तो आप देख सकते हो कम्प्लीटली डिफरेंट आपके यहाँ पे टोन्स क्रिएट हो रहे हैं। एंड then opticals में आप आ जाओ यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे ऑप्टिक्स में आप आ जाओ। ऑप्टिक्स में भी आपको मिलेगा डिस्टोरेशन सी। तो अगर आपको डिस्टॉर्ट करने अपने इमेज को डिस्टॉर्ट करना है तो आप डिस्टोरेशन में जाकर कर सकते हो, बट मुझे चाहिए नहीं। थोड़े बहुत विंटेज स्टाइल आप ले सकते हो। अगर विंटेज थोड़ा सा लोगे तो आपको कुछ ऐसे मिलेंगे सी। तो विंटेज बोलने का मतलब क्या होता है, आपके जो कॉर्नर्स होते हैं वो थोड़े से डार्क हो जाते हैं एंड then जो बीच में जो कलर होगा वो थोड़ा हाईलाइटेड वाले होंगे, उसको हम लोग बोलते हैं विंटेज कलर। तो अगर आपको विंटेज चाहिए तो आप ले सकते हो, अदरवाइज रहने दो यहाँ से। एंड then यहाँ पे विंटेज का आपका पर्पल अमाउंट वगैरह है, तो आप चेक कर सकते हो यहाँ पे कि कैसे आपको चाहिए होंगे, अदरवाइज़ रहने दो इसे। ओके, ये हो गया। तो एक के अकॉर्डिंग यहाँ पे आ जा रहे हैं, इसी तरह से ग्रिड के अकॉर्डिंग आ जाएगा। थोड़ा सा टिल्ट कर सकते हो, रोटेट कर सकते हो, जैसा भी आपको फीचर्स यहाँ पे चाहिए होंगे उसके अकॉर्डिंग आप ग्रिड के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर सकते हो, पर्सपेक्टिव अकॉर्डिंग जो भी आपको चाहिए होंगे वैसा। मैं बोलता हूँ रहने दो इसको, अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो इसके अकॉर्डिंग। इफेक्ट्स कुछ अप्लाई करने हैं तो ले सकते हो, लाइक ग्रेन, थोड़ा सा अगर आपको ग्रेन अप्लाई करने हैं तो ले सकते हो। थोड़ा सा नॉइज़ ही आएंगे, इट मीन्स आपको मैं दिखा देता हूँ। सी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो थोड़ा सा नॉइज़ क्रिएट हो गया है बिकॉज आपकी अपने ग्रेन ज़्यादा ले रखा है। तो बहुत अगर थोड़े बहुत अप्लाई करने हैं तो आप ले सकते हो डिटेल को मेंटेन करने के लिए, अदरवाइज़ रहने दो। ओके, सी थोड़े से यहाँ से भी मैं आ जाता हूँ ऐसा, है ना, विग्नेटिंग अगेन वैसा ही है। थोड़ा सा अगर आपको ओल्ड स्टाइल में चाहिए तो आप ले सकते हो, ये भी एक अच्छा स्टाइल है, अदरवाइज़ नहीं चाहिए तो आप हटा दो कुछ ऐसे। तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के चीज़ आपको यहाँ पे मिलेंगे, तो आपको रखने हैं तो आप रख लो। सी ऐसा भी सही लग रहा है। तो एंड देन यहाँ पे आपको मिलेगा कैलिब्रेशन, मीन्स रेड कलर को थोड़ा सा आप जैसा चाहिए स्किन टोन को आप ले सकते हो, सैचुरेशन ले सकते हो, यहाँ से ग्रीन के ऊपर भी वर्क थोड़ा सा ले सकते हो, मतलब मीन्स सारे कुछ यहाँ से आप कर सकते हो। जो भी आपको यहाँ पे चेंजेस करने हैं वो चेंजेस आप यहाँ से कर सकते हो। तो बोलने का मतलब है जितने भी तरह के आपको एडिटिंग चाहिए होंगे आप यहाँ से कलर ग्रेडिंग कर सकते हो। तो ये हमारा कलर ग्रेडिंग आप यहाँ से, तो यहाँ से आप कलर ग्रेडिंग कर सकते हो and then hit on okay button. तो आप देख सकते हो कि आपका कम्प्लीटली चेंज हो गया है, जो इमेज आपका था पहले एंड देन अभी में बहुत चेंजेस आ रहे होंगे। मैं दिखा देता हूँ, लाइक मैं डुप्लीकेट इमेज कर देता हूँ यहाँ पे।
सी एंड then यहाँ पे जाकर मैं रिवर्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो आफ्टर एंड बिफोर दोनों में कलर ग्रेडिंग में बहुत डिफरेंसेस हैं। आप चाहो तो आप इस तरह से बना सकते हो। एंड then अभी और भी बहुत कुछ है, लाइक मुझे अभी आ, मैं चाहता हूँ कि अपने जो इमेज है उसके आईज़ के कलर चेंज करना है, या फिर उसके लिप्स का कलर चेंज करना है, या फिर उसके हेयर के कलर चेंज करने हैं, वो कैसे होंगे वो दिखाता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पे एक इमेज ले रखा है फर्स्ट, इसको मैं क्या करता हूँ अगेन फ़िल्टर में जाता हूँ एंड then यहाँ पे कैमरा रॉ फिल्टर में चले गया। अब कैमरा रॉ फिल्टर में जाने के बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, इसका काम खत्म हो गया है। अब आपको यहाँ पे चले जाना है। देखो यहाँ पे आपको मिलेंगे ये सर्कल वाले, आपको सिलेक्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे फर्स्ट मैं बताता हूँ सब्जेक्ट में, फिर स्काई पे एंड then background पे आता हूँ। तो पहले सब्जेक्ट में आप आ जाओ। सब्जेक्ट में आने के बाद आपको करना क्या है, एक बार ये सब्जेक्ट सेलेक्ट हो जाए, ओके, तो सब्जेक्ट सेलेक्ट हो गए एंड then उसको ऐड कर लो। आप ऐड करना क्या है, सिलेक्ट पीपल में चले जाओ। तो ऐड करने के बाद आपको ऐड पीपल में चले जाना है एंड then person आपका सेलेक्ट हो गया, बट इसको आप पहले हाइड कर लो। ओके, आपको इंटर पर्सन आप पहले जो है उसको आप क्लिक कर दो, मीन्स मुझे नहीं चाहिए। एंड then मुझे सिर्फ पर्टिकुलर किसी चीज़ को आपको यहाँ पे चाहिए, आप उसको कर, कलर कर सकते हो या उसमें कोई भी चेंजेस कर सकते हो। मैं फर्स्ट हेयर में आता हूँ एंड then यहाँ पे क्रिएट करता हूँ, राइट। एंड then करने के बाद आपको ये पूरे ऑब्जेक्ट को हाइड करना है जो आपने ले रखा है, तो क्लिक करो एंड then hide subject कर लेना फर्स्ट। देखो अभी रेड कलर आपके हेयर्स पे आ रहे हैं, मीन्स आपके हेयर्स जो हैं वो अब आप वर्क में ले सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं क्या करता हूँ, यहाँ ह्यू में जाता हूँ एंड then यहाँ से जाकर मैं कलर चेंज कर पा रहा हूँ, जैसा मुझे कलर चाहिए मैं वैसे कलर को यहाँ पे जाकर ले पा रहा हूँ। तो कुछ इस तरह से मैंने कर लिया यहाँ पे हेयर चेंज। तो यहाँ से आप हेयर कलर चेंज कर सकते हो, जैसे भी आपको चाहिए होंगे वैसे हेयर कलर आप यहाँ से लेकर ओके कर दो एंड then यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये था हेयर कलर। सेम थिंग मैं क्या करता हूँ कि मान लो मुझे लिप्स का कलर चेंज करना है या फिर आइज़ के कलर कुछ भी चेंज कर सकते हो यहाँ से। जस्ट आपको यहाँ पे जाना है एंड then आपको ले लेना है सब्जेक्ट को एंड then यहाँ सब्जेक्ट लेने के बाद सिंपल वे में जब आप सब्जेक्ट यहाँ पे ले लिया तो आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है, सेलेक्ट आपको पीपल कर लेना है यहाँ पे, क्योंकि आपको इसके ऊपर ही वर्क करना है। एंड then lips का, फिश का, सब means everything you can change here, right. Like lips colour अगर चाहिए होंगे तो लिप्स ही पहन दो, क्लॉथ का चाहिए तो मैं क्लॉथ के ऊपर भी मैं काम कर लेता हूँ। सी क्लॉथ को आप सेलेक्ट कर लो एंड then create कर लो एंड then again यहाँ पे क्या करो, आप यहाँ पे हाइड ऑब्जेक्ट कर लो बिकॉज ऑफ कि आपको काम करने क्लॉथ के ऊपर। क्लॉथ वाइट था मेरा बाय द वे, ओके. तो यहाँ से जाकर मैंने क्लॉथ के कलर को चेंज कर दिया। सी बहुत ही प्यारी कलर आ रही है यहाँ पे, ओके। तो आपको जैसे भी चाहिए बहुत ही इजी वे में आप वाइट कलर के ऊपर, यार बहुत चैलेंज होता है वाइट कलर के ऊपर किसी भी कलर को ऐड करना, बट ये बहुत इजी हो जाते हैं अगर आप फिल्टर में जाकर, अगर आप यहाँ पे जाकर lens correction sorry camera raw filter use करते हो तो, तो बहुत ईजी वे में आप कर सकते हो।
अब मैं दिखाता हूँ कि स्काई कलर कैसे चेंज कर सकते हो एंड then even though आप कुछ भी आप ले सकते हो लाइक बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हो, सभी कुछ। तो अभी आप देख सकते हो जैसे कि मेरे पास ये इमेज है, मैं क्या करता हूँ फ़िल्टर में जाता हूँ कैमरा रॉ फिल्टर में गया एंड then यहाँ पे अगेन मैं क्लिक करके मैं जाता हूँ स्काई के ऊपर। सी सिंपल सा आप देख सकते हो कि स्काई हमारा सिलेक्टेड है। आप चाहो तो यहाँ से स्काई के किसी भी तरह के कलर को आप चेंज कर सकते हो यहाँ से। तो ये हो गया हमारा स्काई को अगर आपको चेंज करना है तो बहुत ही इजी वे में आप स्काई के कलर को चेंज कर सकते हो, जैसा चाहिए वैसा कर सकते हो। तो ये हो गया sky. And then even तो अगर आपको बैकग्राउंड चेंज करना है तो वो भी कर सकते हो बहुत ईजी वे में। ओके, तो मेरे पास कुछ इस तरह से बैकग्राउंड है। मैं क्या करता हूँ, मैं फ़िल्टर में जाता हूँ एंड देन अगेन मैं कैमरा रॉ फिल्टर में चले गया एंड देन यहाँ पे मैं जाकर मैं क्या करता हूँ, फिर से क्लिक किया एंड देन बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लिया। तो सिंपल वे में आपको बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेने हैं यहाँ पे। तो ये ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर लेता है बैकग्राउंड को जिसे आपको वर्क में लेने हैं एंड देन ऐड को क्लिक करके आप ले सकते हो या फिर आप डायरेक्टली यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो, मुझे उतना कुछ करना नहीं है। तो आप देख सकते हो कि जैसे कलर आपको चाहिए होंगे बैकग्राउंड के ऑटोमेटिकली यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। क्विकली आप क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो पूरे बैकग्राउंड वगैरह को, जिस तरह का आपको चाहिए उस तरह के बैकग्राउंड आप ले सकते हो यहाँ से बहुत ईजी वे में कैसे भी। लाइक अगर मेरे पास कुछ ऐसे इमेज भी हैं तो भी आप इसको आराम से बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। फिल्टर में जाओ, कैमरा रॉ फिल्टर में आप आपको चले जाने हैं एंड देन यहाँ पे जाकर आपको ले लेना है background, that's it. And then background में जाकर आपको कंप्लीट चेंज कर देने हैं बैकग्राउंड को। सी सिंपल सा उसने कैलकुलेट कर लिया कि बैकग्राउंड यही है एंड देन आपको यहाँ पे जाने हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करो एंड देन यहाँ पे जाकर आप चेंज कर दो। सी जैसा कलर आपको चाहिए होंगे, रेड कलर है तो रेड कलर ले लो, थोड़ा सा पर्पल है तो पर्पल ले लो, जैसा आपको चाहिए होंगे उस तरह के वॉल को आप यहाँ पे ले सकते हो कुछ ऐसे। सी एंड देन ओके. तो मैंने क्विक वे में चेंज कर दिया पूरे का पूरा बैकग्राउंड को। तो फिल्टर से आप बहुत कुछ कर सकते हो, इस तरह से आप कलर ग्रेडिंग कर सकते हो, बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, स्काई चेंज कर सकते हो, means lots of thing you can do with camera raw filter. I hope कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड देन अपना प्यार इसी तरह से बरकरार रखें। मिलते हैं हम लोग photoshop के न्यू वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।